आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की फोटो कीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ जो ओवरी है जो की Female Reproductive Part प्लांट का वो सुपीरियर रहता है और जो सेपल्स और पेटल्स है वो ओवरी के नीचे से प्रेजन रहता है ऐसे करके और ओवरी जो है वो सबसे उपर से प्रेजन रहता है और इसी अरेंग्मेंट को क्या बुला जाता है सुपीरियर ओवरी सुपीरियर ओवरी और पहले वाला जो टिट्रामेरस फ्लावर है यानि जो फ्लावर के पेटल्स है उनमें चार कोरोला यानि की पेटल्स जो है वो पाए जाते है चार कोरोला तो चली देखते हैं ऐसे कौन से फ्लावर है जिनमें Tetramedus Flower और Superior Overee जो है वो पाये जाते हैं तो पहला है Brassi Casey, Brassi Casey जो है यह Mustard Family है और अगर आप लोग Mustard के Flower को देखे होंगे अच्छे से तो वहाँ आप लोग देख सकते हो कि जो Corolla है यानि जो Petals हैं वो 4 में पाये जाते हैं और जो ओवरी है इनका वो भी Superior आता है इसी वज़े से जो हमारा First Option Brassi Casey है वही Option बिल्कुल Correct हो जाएगा नेक्स्ट है Papilliniosi तो यह एक ऐसा Family है जिसको Legum Family भी बोला जाता है यहाँ पे Leguminous Plants प्रेजन रहते हैं और इनके जो Corolla रहता है यानि Petals वो 5 नमबर में आते हैं नेक्स्ट है Cuker PTC तो यह एक Family है जिसको God Family भी बोला जाता है यहाँ सारे Gods प्रेजन रहते हैं जैसे पिटर God वगेरा तो यह जो है इनमें भी अगर हम लोग Petals देखेंगे तो वो 5 नमबर में आते हैं लास्ट है 16 नेसी जो की Night Shade Family है या पर Potato Family और इनमें भी अगर हम लोग Petals काउंट करेंगे तो क्या आएगा यह Potato Family और इनमें भी अगर हम लोग Petals काउंट करेंगे तो यहाँ पे भी Petals जो है वो 5 नमबर में आते हैं तो हमारा Correct Option हो जाएगा Tetra Medus Flower और Superior Ovali के लिए पहला जो की Brasi Casey है और यह इसको Mastered Family भी कहा जाता है Classics च्ट्वेल से लेके Need IIT जेही Means और Advanced के लेवल तक 10 मिलियन से जादा स्टुडिंट्स का भरोसा आज यह डाउनलोड करें डाउटनेट आप यह WhatsApp कीचे अपने डाउट आच 400 404 चार सुपर